Hello Friends, आज मैं आप लोगों के साथ बनाना केक की रेसिपी शेयर करूंगी, इसे मैं ओट्स और गेहूं के आटे से बना के आज तयार करूंगी, साथ ही आज बे इसे गैस के उपर बनाने वाली हूं, सबसे पहले एक कप ओट्स ले लेंगे, इसे मिकसर की साहीता से पीस के हम पके हुए केले लिए हैं ये अच्छे से पके हुए होने चाहिए कच्छे केले केक बनाने के लिए इस्तमाल नहीं करेंगे उसका टेस्ट इतना बढ़िया नहीं आता है इन्हें में छोटे टुकड़ों में काट लूँगी इसमें एक कप हम शूगर डालेंगे। सुगर की कवांटिटी अप तोड़ी कम या जदरें में टेस्ट की कोडिंग कर सकते हैं हाफ कप इसमें मेल्टिड गी मैंने इस्तमाल किया है। आप गी की Standing mett याए क्वात तन्साफ की है या मेल्टिड बटर का इस्तमाल कर सकते हैं हाफ टेबल स्पून इसमें अब हम बेकिंग पाउडर डालेंगे बेकिंग पाउडर से हमारा केक अच्छे से पूल जाता है हाफ टेबल स्पून बेकिंग पाउडर वन थर्ड टेबल स्पून हम इसमें बेकिंग सोडा डालेंगे, बेकिंग सोडे से हमारा केक सोफ्ट बना रहता है, वो हाड नहीं होता और आप दोनों ही चीजे डाले, ये दोनों चीजे अपना काम अलग-अलग करती है एक कप मिल्क ले लेंगे, ये रूम टैंप्रेचर पे है, मिल्क हमारा ना ज़्यादा गरम होना चाहिए, ना ज़्यादा ठंडा और अब इन सभी चीजों का एक स्मूथ पेस्ट बना के पहले तयार कर लेंगे अब एक कटोरी ये हूँ काटा लेंगे हम, साथ ही वो ओट्स वाले आटे में हम डाल लेंगे और अब जो हमने बनाना वाला पेस्ट बना के रखा है वो हम इसमें डाल लेंगे और इसका अब हम बैटर बना के तयार करेंगे हलके हातों से चलाते हुए आप इसे अच्छे से बिलाएं और केक बनाने के लिए हमें चम्मज को एक ही तरफ गुमाना है दोनों तरफ गुमाते हुए आप बैटर ना बनाएं उससे बैटर तो बन जाता है लेकिन जब हम केक को बेक करने के लिए रखते हैं, वो अच्छे से फूलता नहीं है, इसलिए आप हमेशा इत्यान रखें, कि केक के लिए जब इभी बैटर बनाएं, तो एक ही साइड में गुमाते हुए बैटर बना के तयार करें, हमें ऐसा बैटर बनाना है कि हम चम्मत से डाले तो वो अपने आप चम्मत से नीचे बीरे, साथ ही मैंने गैस के उपर कड़ाई को प्रिषीत करने के लिए मैंने रख दिया है, अब मैंने एक ट्रेग लिया है, इसे गृस से घ्रिष करहे ए और बटर पेपर लगाया है, अब हम सारा बैटरिस में डाल लेंगे, तो किसी शिल्वर के बातनमें भी केक बना सकते हैं लेकिन स्टील वाले बरतनलमें केक बनाने में थोड़ा ज्यादा समय लगता है इसलिए आप uzकें तो वेकिंग प्रे या शिल्वर वले बरतन नहीं ही केक बना के तयार करें यहां । किप करेंगे यह कज्यू है Su करनाप स्किप कर सकते हैं अब ये हमारी कड़ाई है जो ये प्री हीट हो चुकी है मैंने इसमें नीचे नमक डाल दिया था एक कटोरी ये स्टेंड आप इसमें रखे और केक को हम वेक होने के लिए रखेंगे मैंने 10 मिनट के लिए प्री हीट होने के लिए पहले था मैंने इसे 40 मिनट के बाद मैं इसी देख रही हूं आप टूथपिक से या नाइफ से चेक करें ऐसे डालके एकदम क्लियर ये भार निकल रही है और इसे कलर भी कितना अच्छा आ गया है गैस को बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे पहले हम इ इसे अच्छे से पहले साइड से अलग कर ले अब इसे हम निकाल लेंगे उपर से आप अलपासा टैप करें इसे असाली से निकल जाता है तो देखें कितना बढ़िया और इसम क्लीन हमारा केक निकल के आया है उपर से हम ये बटर पेपर पहले हटा लेते हैं अगर आपके आपकोशने काट पास बटर पेपर नहीं है तो आप अच्छे से आए इसे ग्रीस करके भी बना ले última की तो भी हमारा केक निकल जाता है कितना सोफट तो कितना सोफ्ट इस देखने से यह आपको लग रहा होगा, कितना अच्छे से यह कूल चुका है, आप एक बार बनाना केक बना के जरूर ट्राई करें, इसका टेस्ट काफी अच्छा लगता है, हम मैं आपको दिखाती हूं, देखिए, कितना बढ़िया यह पका है, और नीचे स से भी मैं आपको दिखाती हूं, कितना अच्छा यह पक चुका है, आप भी घर में बनाना केक आसानी से कड़ाई में बना के तैयार कर सकते हैं, और अपने बच्चों को बनाना केक बना के जरूर खिलाए,